प्रगति शील्द समादवरी पार्टी लोहिया के रास्ट्रे महा सचेव चक्रपाणी यादव ने शुकरवार को हापुड में कहा कि प्रस्पा विदानसवा 2022 के चुनाओं में किसी भी राजनीती दल से गट बंदन करेगी लेकिन किस दल से गट बंदन होगा इस पर कुछ भी कहना जल्द बाजी होगी प्रस्पा के रास्ट्रे महा सचेव चक्रपाणी यादव शुकरवार को जिला कार्याले का उदगार्डन करने के बाद पतरकारों से वार्था कर रहे थे हमारे जो राश्ट्री अध्यक्ष हैं श्री श्रीवपाल सिंग यादव जी ये पहले समाजवादी पार्टी में थे और समाजवाड़ी पार्टी में इनका इस्थाम श्री मुलायम सिंग यादव जी के बाद दूसरे नमबर पे था आपकी पूरी मेहनत के बाद ही समाजवादी पार्टी इस तरह पहुच पाई थी कि वो सत्ता में अपने ही बूते पे आ गई थी किनी कारणों से उनको ये दल छोड़ना पड़ा समाजवादी पार्टी छोड़नी पड़ी और छोड़ने के बाद उन्होंने अपना नया दल गठित किया पहले सेकुलर मोर्चा था ये सेकुलर मोर्चा के बाद चुनाव आयोग के द्वारा इसको प्रकतिशीन समाजवादी पार्टी ब्रैकेट में लोहिया के नाम से और चाभी चुनाव चिन दे करके एक मानेता प्रतान की गई उस चारी चुनाव चिन और पार्टी के नाम पर पूरे प्रदेश भर में 75 हमारे कार्याले हैं जितने जन्पद हैं उतने ही हमारे कार्याले हैं उतने ही हमारे जिलाद्यक्ष हैं संगठान हमारा पूरा प्रदेश व्यापी है, कुछ और प्रदेशों में भी है, लेकिन उत्तर प्रदेश में ये संगठान बहुत मजबूत है। ताजी सब्जियों की काट घर बुलाएं, बजार भाव पर सब्जिया पाएं, देख भाई को कॉल करें, 8650-607033 पर। हां कुछ स्थानों पर प्रवख के चुनाओ जरूर लड़े हैं, तो परिणाम अभी देखिए, दस तारीक को फाइनल वोटिंग है, उसके बाद ही सामने आएगा, लेकिन इटावा में जैसे मालूम चला है कि चार सीटे तो तीन निर्विडों निकल गई हैं, और एक सीट प किसी और से होगा, कैसे होगा, क्या होगा, क्या शर्ते होगी, अभी चुकी हुआ नहीं है, तो इसलिए कुछ भी कहना को जल्दी बाजी होगी, हाँ, गडबंदन होगा, यह मैं कह सकता हूँ प्रस्पा नेता ने दावा किया कि उत्तर प्रदेश में प्रस्पा मजबूत इस्तिती में है, और बूत, जिला, ब्लॉक सर पर संगठन को मजबूत किया जा रहा है, प्रस्पा का जिस भी राजनेतिक दल से गडबंदन होगा, उत्तर प्रदेश में सरकार उसी दल की होग इस मौगे पर डॉक्टर मर्गूब अयूब सिद्धिक यादी उपस्तित रहे